नमस्कार, सत्याग्रह डॉट कॉम पर आपका स्वागत है। मैं हूँ आशिता सेठ और आप देख रहे हैं 7 दिन। इस कार्यक्रम में हम जानेंगे अलग-अलग क्षेत्रों से आई इस सप्ताह की सबसे बड़ी खबरों के बारे में और ये भी कि क्यों दिल्ली के दंगों में जो सबसे बुरा नजर आता है वो delhi police है। 7 दिन में हम ये भी जानेंगे कि इस सप्ताह रिलीज हुई फिल्म थप्पड़ कैसी है और इसमें हम उन व्यक्तियों में से एक के बारे में भी चर्चा करेंगे जो पिछले सप्ताह सबसे चर्चित रहे। 7 दिन में सबसे पहले जानते हैं राजनीति से जुड़ी सप्ताह की सबसे बड़ी खबर के बारे में। नए नागरिकता कानून यानी सीएए को लेकर दिल्ली में बीते कुछ समय से चल रही सरगर्मी इस हफ्ते भीषण दंगों में तब्दील हो गई। राजधानी के उत्तर पूर्वी हिस्से में हुए इन दंगों में 40 से ज्यादा लोग मारे गए और 200 से ज्यादा घायल हो गए। ये दंगे तब शुरू हुए जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत के दौरे पर थे। इसके बाद से आरोपों प्रत्यारोपों का दौर जारी है। कांग्रेस ने भाजपा पर दंगे भड़काने और मोदी सरकार पर राजधर्म का पालन न करने का आरोप लगाया है। पार्टी अध्यक्ष sonia gandhi ने कहा कि इन दंगों की वजह भाजपा नेताओं के भड़काऊ भाषण है। उधर सरकार का कहना है कि उसे कांग्रेस से राजधर्म का पाठ सीखने की जरूरत नहीं है। भाजपा ने उल्टे कांग्रेस पर दंगा भड़काने का आरोप लगाया है। इस हफ्ते अंतर्राष्ट्रीय जगत की सबसे बड़ी खबर अमेरिका से आई। वहां मशहूर फिल्म निर्माता हार्वी वाइनस्टीन को यौन उत्पीड़न और बलात्कार का दोषी ठहराया गया। हॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्री angelina jolie सहित 80 महिलाओं ने उन पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए थे। 67 साल के हार्वी वाइनस्टीन को 25 साल तक की सजा हो सकती है। उनके खिलाफ आरोप लगने के बाद मीटू आंदोलन ने रफ्तार पकड़ ली थी। इस दौरान भारत सहित दुनिया भर में महिलाओं ने अपने साथ हुए यौन उत्पीड़न के अनुभवों को सोशल मीडिया पर साझा किया। इस हफ्ते खेल की दुनिया की सबसे बड़ी खबर क्रिकेट से जुड़ी है। ऑस्ट्रेलिया में हो रहे आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप के सेमीफाइनल में भारत ने अपनी जगह पक्की कर ली है। गुरुवार को एक रोमांचक मुकाबले में उसने न्यूजीलैंड पर 4 रन से जीत दर्ज की। इसके साथ ही भारत ने जीत की हैट्रिक लगाई। इससे पहले उसने ऑस्ट्रेलिया और बांग्लादेश को भी हराया था। अब तक 6 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप हो चुके हैं, जिनमें से 4 ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं। भारत ने अब तक एक बार भी यह खिताब नहीं जीता है।
अंत में बात कारोबार जगत की। चीन ही नहीं, भारत और बाकी दुनिया की अर्थव्यवस्था को भी कोरोना वायरस बड़ी चपत लगा रहा है। इस हफ़्ते इसके चलते दुनिया के तमाम शेयर बाजारों में भूचाल आ गया। गुरुवार को अमेरिका के न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में अब तक की सबसे बड़ी गिरावट देखी गई। उधर शुक्रवार को बीएसई और एनएसई में हुई भारी गिरावट से निवेशकों को पाँच लाख करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का नुकसान उठाना पड़ा। कोरोना वायरस ने अब चीन से बाहर भी तेज़ी से पाँव पसारना शुरू कर दिया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का कहना है कि हालात जल्द काबू में नहीं आए तो दुनिया को एक बड़ी आफत का सामना करना पड़ सकता है। सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं 7 दिन। अब जानने की कोशिश करते हैं कि क्यों दिल्ली के दंगों में जो सबसे ज़्यादा बुरा नज़र आता है, वो delhi police है।
देश भर में सीएए एनआरसी के खिलाफ चल रहे प्रदर्शनों को दो महीने से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है। ऐसे में 24 फरवरी को जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत आए तो प्रशासन से लेकर जनता तक सभी इस बात पर एक राय थे कि प्रदर्शनों के चलते देश में कहीं भी अशांति ना हो। लेकिन ट्रंप के आने से एक दिन पहले दिल्ली के कुछ इलाकों में शुरू हुई हिंसा उनके जाने तक अपने चरम पर पहुँचती दिखाई दी। बताया गया कि यह हिंसा सीएए के समर्थन और विरोध में प्रदर्शन करने वालों की आपसी भिड़ंत का परिणाम थी। अगर इसकी शुरुआत के सवाल को छोड़ भी दिया जाए तो यहाँ पर delhi police अपने सबसे बुरे चेहरे के साथ सामने आती है। पहला सवाल तो यही उठता है कि अगर ये दो गुटों के बीच हुआ संघर्ष था तो पुलिस ने सीएए समर्थक गुट को विरोधी गुट तक पहुँचने ही क्यों दिया? वह भी तब जब ट्रंप भारत में थे। इसके अलावा सोमवार को मौजपुर और जाफराबाद से आए कई ऐसे वीडियो हैं जिनमें पुलिस के साथ साथ कई आम लोग भी दिखाई देते हैं। ये लोग पुलिस के आसपास तसल्ली से पथराव करते नज़र आते हैं। इनमें से कई बीच बीच में जय श्री राम और delhi police जिंदाबाद के नारे भी लगाते हैं। इससे पता चलता है कि ये सीएए के समर्थक थे। हालाँकि इससे ये साबित नहीं होता कि हिंसा की शुरुआत सीएए समर्थकों ने की थी, लेकिन अगर ये काम सीएए विरोधियों का था तो पुलिस ने उन्हें नियंत्रित क्यों नहीं किया, या फिर उनसे निपटने के लिए वो दंगा स्थलों पर अकेले क्यों नहीं गई? अब अगर मानने को यही मान लिया जाए कि इस भीड़ में नजर आ रहे लोग सादी वर्दी में पुलिस वाले ही थे, तो फिर हिंसा नियंत्रित होने की बजाय दंगों में क्यों बदल गई? साल 2015 के आंकड़ों की माने तो लगभग पचहत्तर हजार पुलिसकर्मियों पर दिल्ली के नागरिकों की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी है। इसके अलावा delhi police बेहतरीन तकनीक, नेटवर्क और बाकी सुविधाओं से भी लैस है। इतना सब होने के बावजूद वो अपने शहर के एक कोने में हो रही हिंसा को रोकने में असमर्थ दिखती है। इससे भी बुरा ये है कि ऐसा करने के साथ-साथ वो एक विशेष पक्ष की तरफ खड़ी भी दिखाई देती है।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं 7 दिन। अब अंजलि मिश्रा से जानते हैं कि इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्म थप्पड़ कैसी है।
इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्म थप्पड़ का निर्देशन अनुभव सिन्हा ने किया है और फिल्म में मुख्य भूमिकाएं तापसी पन्नू और पवैल गुलाटी ने निभाई हैं। घरेलू हिंसा पर बात करने वाली ये फिल्म एक ऐसे जोड़े की कहानी कहती है जिनका अलगाव एक थप्पड़ के चलते होता है। इस बहाने फिल्म हमारे समाज में पितृसत्ता की उन छवियों को दिखाती है जो सामने ही होती हैं, लेकिन हम उन्हें पहचान नहीं पाते, और इस तरह ये एक जरूर देखी जाने वाली फिल्म बन जाती है। थप्पड़ पर आई कुछ टिप्पणियों पर गौर करें तो फिल्म कंपेनियन पर अनुपमा चोपड़ा कहती हैं कि इसकी कसी हुई पटकथा और उसमें समेटी गई बारीकियां फिल्म का सबसे मजबूत पक्ष है। इंडिया टुडे पर नैरिता मुखर्जी बताती हैं कि फिल्म में तापसी पन्नू रंज, गुस्से और असहायता को जो चेहरा देते हैं उसे आप हर महिला में खोज सकते हैं। वहीं इंडियन एक्सप्रेस पर शुभ्रा गुप्ता लिखती हैं कि निर्देशक अनुभव सिन्हा फिल्म में कई बार अति की हद तक जाकर अपने तर्क रखते दिखते हैं, लेकिन फिल्म के विषय के चलते ये ठीक ही लगता है। सत्याग्रह की तरफ से इसे चार स्टार।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं 7 दिन। अब जानते हैं इस हफ्ते सबसे चर्चित रही शख्सियतों में से एक के बारे में। दिल्ली में हुई हिंसा के दौरान अचानक आम आदमी पार्टी के पार्षद रहे ताहिर हुसैन का नाम सुर्खियों में आ गया। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें उनके मकान की छत से दंगाई पथराव करते और पेट्रोल बम फेंकते दिख रहे थे। हिंसा में मारे गए आईबी कर्मचारी अंकित शर्मा के परिवार ने भी उनकी हत्या का आरोप ताहिर हुसैन पर लगाया। इसके बाद पुलिस ने उन पर हत्या का मामला दर्ज किया और आपने उन्हें निलंबित कर दिया। हालांकि ताहिर हुसैन ने इस आरोप को खारिज किया। उन्होंने कहा कि दंगाइयों ने उनके घर पर कब्जा कर लिया था। पार्टी मुखिया arvind kejriwal ने भी कहा है कि अगर उनका कोई नेता हिंसा में शामिल है तो उसे दोगुनी सजा हो। सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे थे 7 दिन। अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।